व्यूवर्स, कैसे हैं आप? तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ illustrator की क्लास नंबर 3। मेरी पहली दो वीडियोस में आपने सिलेक्शन टूल और डायरेक्ट सिलेक्शन टूल के बारे में सीखा, तो आज मैं आपको बताऊंगी path और stroke and fill और anchor point and curve handles के बारे में थोड़ा सा ब्रीफ करूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो व्यूवर्स, सबसे पहले मैंने यहाँ पर Stroke का साइज़ जो है वो बढ़ा लेती हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से नज़र आ सके क्लियरली। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी what is path, ठीक है। तो उसके लिए मैं लूँगी यहाँ पर एक लाइन, मैंने शिफ्ट की मदद से बिल्कुल स्ट्रेट लाइन लगाई और इसमें अगर आप देखें, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आपने अगर व्यू में जाकर अपनी स्मार्ट गाइड्स पर चेक नहीं लगा तो ये चेक लगा लें, ठीक है। इस पर टिक का निशान लगा लें क्योंकि इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। अगर आपकी स्मार्ट गाइड्स ऑन है तो ये आपको इंडिकेशंस देंगी, ठीक है, कि आपके पास कौन सा टूल है, उस टूल का नाम क्या है, आपके पास इर्द गिर्द कौन कौन सी चीज़ें हैं, आपको उन सब के बारे में इंडिकेट करेंगी, ठीक है। तो अगर फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ पर इसे अनचेक करती हूँ, ठीक है, तो और मैं अपने इसे थोड़ा सा जूम करती हूँ तो आप देखें कि मेरे कर्सर के पास कुछ भी नहीं आ रहा, ठीक है, सिर्फ मेरा कर्सर शो हो रहा है। और अगर यहाँ से मैं अपनी जो स्मार्ट गाइड्स हैं उन्हें ऑन करती हूँ तो फिर आप देखें कि मेरे कर्सर के पास ये छोटा सा path लिखा हुआ आ रहा है, यानी कि ये अब मैं, मैं जो path पे मौजूद हूँ, ठीक है, मेरा जो कर्सर है वो path पर मौजूद है, तो ये एक path है, ठीक है। तो वैसे ये जो आपको ब्लैक कलर का नज़र आ रहा है ये एक लाइन है, ये ठीक है, आपको ये path नहीं है, ठीक है, ये असल में इसके ऊपर Stroke है, Stroke के नीचे path है, ठीक है। Path बिल्कुल इसी तरह है जिस तरह के इंसानी जिस्म के अंदर हड्डियों का ढांचा है, ठीक है। Path भी बिल्कुल यही काम करता है। Path के ऊपर हम अपने जो डिज़ाइंस हैं, अपना जो Stroke की मदद से डिज़ाइंस, बहुत अच्छे अच्छे डिज़ाइंस क्रिएट कर सकते हैं। तो फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मैं यहाँ से जो Stroke का कलर है वो हटा देती हूँ, ठीक है, अब मैं आपको साथ ही साथ Stroke बता देती हूँ, ठीक है। तो Stroke और Fill, और ये अगर आप नीचे देखें छोटे आपको बॉक्सेस नज़र आएंगे, ये दो बॉक्सेस नज़र आएंगे, एक वाइट कलर का और एक ब्लैक कलर का, ठीक है। तो ये है, ये ऊपर वाला जो है इसे Fill कहते हैं और जो नीचे वाला है वो Stroke है। अगर आप अपने माउस के कर्सर को, आपकी स्मार्ट गाइड्स ऑन है, ठीक है, और अपने माउस के कर्सर को ये इन दोनों में से किसी भी बॉक्स पर लेकर जाते हैं तो ये आपको इंडिकेट करेगा illustrator कि आप इस वक्त Fill पर मौजूद हैं, ठीक है, आपका कर्सर जो है वो Fill पर है। नीचे आए तो नीचे Stroke है, ठीक है। और अगर तो आप व्यूवर्स आप इसे जो है ये आपके पास ये देखें इस तरह से मैंने दोनों फिल को भी और Stroke को भी मैंने ऑफ़ कर दिया। तो ये देखें मेरे पास जो मेरी path थी, लाइन थी, वो भी शो हो गई है, यानी Stroke का कलर हट गया है और अब मेरे पास जो मौजूद है ये बारीक सी लाइन असल में ये path है, ठीक है। तो अब आप देखें कि ये path बिल्कुल बारीक सी है, आप इसे जिस तरह चाहें हिला भी सकते हैं, ठीक है। तो और अगर मैं ये देखें अपने जो आर्ट बोर्ड पर कहीं और क्लिक करती हूँ तो मेरे पास path गायब हो गई है, लेकिन वो आर्ट बोर्ड पर मौजूद है। मैं इस तरह से इसे सिलेक्शन टूल की मदद से सिलेक्ट करूँगी तो वो मुझे शो हो जाएगी, ठीक है। तो इसके ऊपर अगर ये हमें नज़र आनी चाहिए तो इसके ऊपर हमारे पास Stroke होना ज़रूरी है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि Stroke के बारे में मज़ीद और क्या-क्या हम जान सकते हैं। तो अगर आपने इन्हें, आपके पास इस तरह से Stroke मौजूद है, यानी दोनों आपने बंद किए हुए हैं या फिर आपके पास Stroke और Fill का कलर चेंज है, तो आप इन्हें ये नीचे छोटे दो बॉक्सेस की मदद से डिफ़ॉल्ट में ला सकते हैं फिर से। तो ये देखें आपके पास दोनों जो Stroke and Fill हैं वो वापस पहली हालत में आ जाएंगे, ठीक है। और अगर आप इन दोनों को यानी कि Fill को और Stroke को आपस में इनका कलर चेंज करना चाहते हैं तो ये आपको ऊपर की तरफ एक टिल्टेड एरो नज़र आएगा, ठीक है। ये टिल्ट हुआ है यानी कि मुड़ा हुआ एरो नज़र आएगा। आपने इस पर क्लिक करें तो आप अपने Stroke और Fill को स्वैप कर सकते हैं और इसकी शॉर्टकट की है एक्स, शिफ्ट एक्स, ठीक है। तो अब मैं अपनी जो ये path है सबसे पहले मैं इसे स्वैप करती हूँ दोबारा से ताकि मेरे पास Stroke का कलर जो है वो ब्लैक नज़र आए, जो नज़र आ सके जी। तो ये देखें मेरे पास Stroke का कलर जो है वो ब्लैक आ चुका है। इसे मैंने वापस फोर पॉइंट पे करती हूँ। तो व्यूवर्स आपने देखा कि path क्या चीज़ है। Path असल में इसके नीचे Stroke के नीचे बारीक सी लाइन है, ठीक है, जो बिल्कुल एक इंसानी जिस्म में हड्डियों के ढांचे की तरह काम करती है। ये भी हमारे डिज़ाइन के अंदर उसी तरह काम करती है। तो चलें अब मैं आपको बताती हूँ कि Anchor points क्या हैं। आपको Fill और Stroke के बारे में भी साथ ही बता दिया। तो अब देखते हैं कि Anchor points क्या हैं। उसके लिए हम बनाएंगे एक स्क्वायर, शिफ्ट की मदद से मैं बना लेती हूँ स्क्वायर। और अब अगर आप देखें ये एक बॉक्स है, ठीक है, मैंने इसे सेलेक्ट किया, ये अब सिलेक्टेड है सी। तो अब मैं जूम करके आपको दिखाती हूँ, अगर इसके चारों कोनों पर आप देखो इस कोने में लेकर जाते हैं, यानी इस Anchor point पर लेकर जाते हैं, तो आपके कर्सर के नीचे एक छोटा सा बॉक्स आपको नज़र आएगा, ठीक है। तो वो बॉक्स जो है उसका मतलब है कि आपका जो कर्सर है आ, वो Anchor point पर है, ठीक है। और आपका illustrator भी आपकी स्मार्ट गाइड्स ऑन होने की वजह से आपको इंडिकेट करेगा कि आप आ, आपका जो कर्सर है वो इस वक्त Anchor point पर है, ठीक है। तो ये अब आपको path की और Anchor point की तकरीबन समझ आ चुकी होगी, ठीक है। हम चाहे तो हम Anchor point को किसी एक Anchor point को सिलेक्ट कर लें, ठीक है, ठीक है, उसे चेंज कर लें जिस तरह से मर्ज़ी चाहें, जिस तरह हमारा डिज़ाइन जो है वो रिक्वायर करता है। तो चलें अब हम अब आप लोगों को मैं बताती हूँ कि curve handles क्या हैं। तो उसके लिए मैं बनाऊँगी यहाँ पर सर्कल, एलिप्स टूल लिया मैंने और शिफ्ट की मदद से मैंने एक सर्कल बनाया। तो गाइस अब अगर आप लोग देखें सर्कल में भी Anchor points हैं, ठीक है, चार सर्कल में भी चार Anchor points हैं, यानी चार डॉट हैं इसके, चार, और इसके उतने ही हैंडल हैं, हर डॉट पे दो हैंडल हैं, एक ऊपर की तरफ और एक नीचे की तरफ, ठीक है। तो ये जो है ना ये आपके हैंडल्स कहलाते हैं। Anchor point को क्लिक करो और आपके पास हैंडल्स जो हैं वो एक्टिवेट हो जाएंगे। आप इसे चाहो इस तरह पकड़ के अपने ऑब्जेक्ट को मॉडिफाई कर दो, यानी उसमें तब्दीली ले आओ, चेंज ले आओ, जिस तरह से आपको ज़रूरत हो, नीड हो, आप उसे उसी तरह से चेंज करो। तो आप देख सकते हो कि हम हैंडल्स की मदद से सर्कल, स्क्वायर, कोई भी शेप हो हम उसे चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ अब आप लोगों को path की, Anchor points की और हैंडल्स की समझ आ चुकी होगी। और उसके अलावा आपको मैंने फ़िल और Stroke का भी बताया है। और अगर आपको फ़िल और Stroke का कलर चेंज करना हो तो आपने यहाँ पर डबल क्लिक करना है, तो आपके पास ये छोटा सा डायलॉग बॉक्स खुलेगा। आप चाहें तो अपनी मर्ज़ी से कोई भी कलर ले लें। सी मैं इस शेप में कोई कलर करूँ अगर तो सी दिस. और अगर मैं इसका Stroke का कलर चेंज करना चाहूँ तो वो भी मैं Stroke पर जाकर डबल क्लिक करूँगी और Stroke का कलर चेंज करूँगी, ठीक है, ओके। तो ये देखें मैं कोई और कलर करती हूँ ताकि आपको क्लियरली नज़र आए चेंज हुआ। तो ये देखें, आपके पास Stroke का कलर भी चेंज हो चुका है, ठीक है। तो व्यूअर्स, आप लोगों ने आज सीखा path के बारे में, Anchor points के बारे में, curve handle के बारे में, Fill एंड Stroke के बारे में, ठीक है। तो याद रहे, path पर तमाम वेक्टर डिज़ाइंस बनते हैं, लेकिन path जो है वो एक से ज़्यादा Anchor point से मिलकर बनती है, ठीक है। और Anchor points के curve handles होते हैं जिन्हें, जिनकी मदद से हम अपनी डिज़ाइन को मॉडिफाई कर सकते हैं, उनसे चेंज कर सकते हैं, उस, उसे यानी अपनी मर्ज़ी से अपनी, अपने डिज़ाइन की यानी के हिसाब से उसे चेंज कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी, आपको समझ आई होगी। अगर आपको किसी चीज़ की समझ नहीं आती तो आप कमेंट में मेरे से पूछ सकते हैं, मैं इंशाल्लाह आप लोगों के कमेंट का जवाब ज़रूर दूँगी। अगर कमेंट में ना दिया जवाब तो फिर मैं आपको वीडियो में बता दूँगी, ठीक है। तो मेरी वीडियो को लाइक करें, ठीक है, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.